कल ufc 286 की को मेन इवेंट फाइट थी between Justin Gaethje and Rafael Fiziev और इस फाइट में justin gaethje ने क्या सही तरीके से फाइट की। टोनी फर्ग्यूसन की फाइट के बाद I think सिर्फ यही फाइट है जिधर justin gaethje ने प्रॉपर गेम प्लान को फॉलो किया और ब्लाइंडली ऑल आउट वॉर नहीं किया। चार्ल्स ओलिवेरा की फाइट और इस फाइट को अगर हम कंपेयर करें तो justin gaethje ने कंप्लीटली डिफरेंट फाइट की है। इस फाइट में rafael fiziev के अगेंस्ट justin gaethje ने ज्यादा रिलैक्स्ड और पेशेंट रहकर फाइट की, जिसमें third round by Justin Gaethje was perfect. Third round में justin gaethje ने rafael fiziev को कंप्लीटली शट डाउन कर दिया। rafael fiziev की बात करें तो rafael fiziev इस फाइट में काफी ज्यादा फास्ट था, स्पेशली फर्स्ट राउंड में, बट राउंड टू के एंड तक rafael fiziev की तरफ से एक ह्यूज वीकनेस देखने को मिली। rafael fiziev इस फाइट में गैस आउट हो रहा था। अकॉर्डिंग टू justin gaethje वो जानता था कि rafael fiziev इस फाइट में उससे काफी ज्यादा फास्ट होने वाला है और वो rafael fiziev की स्पीड को स्टार्टिंग में मैच नहीं कर सकता। देयरफॉर अगर हम राउंड वन में और most of the round two में भी देखें तो इन दोनों राउंड्स में हमें डिफरेंट justin gaethje देखने को मिला। इस फाइट में justin gaethje पेशेंट रहकर सिट बैक करके rafael fiziev के शॉट्स को काउंटर करने की ट्राई कर रहा था। राउंड वन में rafael fiziev एक्सट्रीमली फास्ट था और वो justin gaethje को लेग किक्स, बॉडी किक्स और इवन उसके पंचेस भी justin gaethje के फेस पर लैंड हो रहे थे। और पास्ट में हमने देखा है कि जब भी justin gaethje ऐसे सिनेरियो में आता है तो वो most of the time brawl करना स्टार्ट कर देता है, बट इस बार justin gaethje ने ऐसा नहीं किया। राउंड वन में justin gaethje के जो मैक्सिमम शॉट्स लैंड हो रहे थे वो थी उसकी लेग किक्स और justin gaethje इनको थ्रो कर रहा था rafael fiziev को स्लो डाउन करने के लिए। rafael fiziev की तरफ से वो काफी अच्छी जॉब कर रहा था बॉडी किक्स लैंड करने में, क्योंकि जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में कहा था justin gaethje अपने गार्ड को काफी ज्यादा हाई रखता है। बट एक गलती जो rafael fiziev बार बार कर रहा था वो था कि rafael fiziev अपने पंचेस से ट्राई कर रहा था justin gaethje के हेड को टारगेट करने की, और इसके लिए वो प्रॉपर स्पीड और पावर के साथ थ्री टू फोर पंचेस का कॉम्बिनेशन थ्रो कर रहा था। But the only problem was कि मैक्सिमम इन शॉट्स को justin gaethje ब्लॉक कर ले रहा था। rafael fiziev ने इन कॉम्बिनेशंस पर इतनी ज्यादा एनर्जी को वेस्ट किया कि लास्ट राउंड में वो कुछ ज्यादा ही स्लो डाउन हो गया और काइंड ऑफ justin gaethje के लिए एक पंचिंग बैग बन गया था। राउंड टू में भी justin gaethje का सेम गेम प्लान था कि वो पेशेंट रहकर काउंटर पंचेस को थ्रो करेगा, बट राउंड टू में हम देख सकते थे कि rafael fiziev स्लो हो रहा है और इस राउंड में जब भी rafael fiziev justin gaethje की बॉडी को टारगेट कर रहा था, अब क्योंकि वो इस राउंड में थोड़ा सा स्लो डाउन हो गया था, Justin Gaethje was able to block those body kicks. इसी के साथ राउंड टू में justin gaethje ने बॉडी किक्स को भी ब्लॉक करना स्टार्ट कर दिया और अब justin gaethje का राइट पंच कनेक्ट होना स्टार्ट हो गया rafael fiziev के फेस पर। राउंड टू के मिड के बाद we could see Rafael Fiziev still pressure करके फॉरवर्ड मूव कर रहा था, बट अब वो थोड़ा सा गैस आउट होने लगा था, इसलिए वो अपनी स्पीड एडवांटेज से justin gaethje के शॉट्स को डॉज नहीं कर पा रहा था, जिसकी वजह से justin gaethje को सक्सेस मिल रही थी बिग पंचेस को लैंड करने की। और राउंड टू के एंड तक justin gaethje के लेफ्ट और राइट हुक्स भी कनेक्ट होना स्टार्ट हो गए थे।
राउंड थ्री स्टार्ट होने से पहले justin gaethje के कोचेस ने कहा कि अब उसका टाइम है rafael fiziev को प्रेशर करके बैकवर्ड मूव करवाने का। बट राउंड थ्री की स्टार्टिंग में जैसे ही justin gaethje ने यह ट्राई किया, rafael fiziev के बिग राइट पंच ने justin gaethje को हल्का सा रॉक किया और इसके थोड़े ही टाइम बाद rafael fiziev ने एक बिग नी को थ्रो किया और उसको फॉलो किया लेफ्ट हुक कॉम्बिनेशन से। ये कॉम्बिनेशन इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था और ये क्लीन भी लैंड हुआ justin gaethje के फेस पर, जिससे मुझे ऐसा लगा कि justin gaethje नॉकडाउन होने वाला है। बट सरप्राइजिंगली justin gaethje ने उन पंचेस को एब्सॉर्ब किया और क्विकली रिकवर होके फिर से फाइट करना स्टार्ट कर दिया। बिग शॉट्स लेने के बाद justin gaethje को इतनी जल्दी रिकवर होते हुए मैंने जस्टिन को उसकी first fight against Michael Johnson में देखा था। जैसे जैसे ये राउंड थ्री चलता रहा, rafael fiziev और ज्यादा गैस आउट हो गया और अब जाके justin gaethje ने rafael fiziev को प्रेशर करना स्टार्ट कर दिया। राउंड थ्री में जो मेन वेपन्स justin gaethje के रहे वो थे उसके जैब्स और uppercuts. According to Justin Gaethje round three में उसके कोच ने कहा कि उसको ज्यादा जैब्स को थ्रो करना चाहिए। काफी कम time Justin Gaethje mid fight में अपने कोचेस की बात सुनता है, बट इस फाइट में हम देख सकते थे कि justin gaethje ने डेफिनेटली अपने कोचेस की बात सुनी और जैसे ही उसने जैब्स को थ्रो करना स्टार्ट किया, rafael fiziev के पास कोई आंसर्स नहीं थे। ना ही rafael fiziev उन जैब्स को ब्लॉक कर पाया और ना ही वो जैब्स को काउंटर कर पा रहा था। वो सिर्फ ट्राई कर रहा था अपने हेड को डाउन करके justin gaethje के जैब्स को डक करने का, और इसी का फायदा justin gaethje ने उठाया अपर कट्स को थ्रो करके। justin gaethje ने अंडर वन मिनट तीन बिग अपर कट्स को थ्रो किया, जिसने rafael fiziev के फेस की हालत और ज्यादा बुरी कर दी। और इन सब के बाद राउंड थ्री के एंड में आता है justin gaethje की तरफ से एक ब्रूटल अपर कट, और इस अपर कट ने कंप्लीटली ब्रेक कर दिया rafael fiziev को। सो ओवरऑल justin gaethje ने अपने एक यूजुअल फाइटिंग स्टाइल से हटकर इस बार एक डिफरेंट फाइटिंग अप्रोच के साथ फाइट की और पर्सनली मुझे ये वाला justin gaethje का स्टाइल काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगा। ऑल्सो इस फाइट में अकॉर्डिंग टू justin gaethje उसने अपने वेट को इंक्रीज किया था ताकि फाइट के टाइम उसको हल्की सी वेट एडवांटेज हो सके। I think normally Justin Gaethje fight से पहले 165 पाउंड्स के अराउंड रहता था, बट इस बार justin gaethje ने कहा कि वेट कट करने से पहले वो 175 पाउंड्स का था। एंड I think ये काफी अच्छा गेम प्लान था गिवन दैट इस फाइट में justin gaethje ने rafael fiziev के बिग पंचेस को भी एब्जॉर्ब किया और चार्ल्स ओलिवेरा की फाइट की तरह नॉकडाउन नहीं हुआ। और फाइनली justin gaethje ने एक टेक डाउन भी किया, तो मे बी फ्यूचर फाइट्स में वो अपनी रेसलिंग को यूज करे।